हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो जैसे कि देख सकते हैं जो न्यू बुक आया है यूथ पब्लिकेशन का पंचानवे सौ पचासी का, अगर अभी तक अगर इसका अगर क्वेश्चन नहीं देखें, जाकर आप भौतिक का भौतिक क्वेश्चन करा चुके हैं 400, उसके बाद इसका भी जो हम करा रसायन शास्त्र पार्ट वन पार्ट टू अगर नहीं देखें जाकर देख सकते हैं। अब ये पार्ट थ्री होगा, बैक टू बैक सौ क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर सकते हैं इस बुक से। और इसके बाद इससे पहले अगर जीके का जीके का भी न्यू बुक आया जो ग्यारह हज़ार छः सौ चालीस का, उसका भी हम प्रैक्टिस करा रहे हैं, जाकर आप देख सकते हैं प्ले लिस्ट में जाकर। तो जल्दी से देखिए क्वेश्चन में किस प्रकार से क्वेश्चन इसका देखिए। जैसे देखिए क्वेश्चन एक सौ दो, एक सौ एक तक क्वेश्चन करा चुके हैं, पार्ट वन पार्ट टू देख सकते हैं आप, जाकर प्लेलिस्ट में जाइए। उसके बाद देखिए ये है एक सौ क्वेश्चन अभी बैक टू बैक कराएंगे, तो आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन रहेगा। जैसे देखिए क्योंकि न्यू बुक है, ये न्यू बुक है, इसका अगर दोनों बुक का जो न्यू आया है यूथ पब्लिकेशन का, उसका क्वेश्चन आप प्रैक्टिस दोनों बुक का कराए, जीके और साइंस दोनों करा रहे हैं। अभी साइंस होगा, उसके बाद देखिए जीके भी आप प्ले लिस्ट में देख सकते हैं। दो वीडियो आपको डेली प्रोवाइड होगा। अगर नए चैनल पर हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, आप वीडियो को शेयर कर दिए करिए। जैसे देखिए क्वेश्चन एक सौ दो नंबर, सोडियम के उनहत्तर ग्राम में सोडियम के तीन मोल होते हैं, सोडियम का द्रव्यमान परमाणु द्रव्यमान क्या होगा? तो देखिए क्या करना है आपको, सोडियम का के उन उनहत्तर ग्राम और उसके बाद सोडियम के तीन मोल होते हैं, तो सोडियम परमाणु द्रव्यमान कैसे निकालना वो देखिए। आपको करना क्या है, आपको करना क्या है, टोटल देखिए परमाणु द्रव्यमान, तत्वों की कुल द्रव्यमान कितना है उनहत्तर, और मोल की संख्या कितना तीन, उनहत्तर में तीन से भाग दीजिए तेईस, इसका आंसर निकल कर आपको चला गया कितना तेईस, इसका आंसर एक सौ दो का क्या हो जाएगा तेईस, ऑप्शन सी इसका आंसर आ जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, आगे देखिए देखिए एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन, एक सौ तीन में देखिए कहा गया एच एच ई के चौंसठ ग्राम में कितने मोल मौजूद होते हैं, बताइए एक सौ तीन का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ तीन का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ तीन का बी हो जाएगा। तो करना क्या है, एच ई एच ई जो है इसका मोल, इसका हीलियम, इसका क्या है हीलियम है, तो हीलियम के अणु परमाणु, अणु या परमाणु संख्या कितना होता है चार होता है, तो चौसठ ग्राम में चार से भाग दीजिएगा तो आपको निकल कर आंसर चलेगा कितना सोलह मोल इसका आ जाएगा। उसके बाद चलिए क्वेश्चन देखिए, तो जैसे कि देख सकते हैं हीलियम के अणु या परमाणु कितना चार होता है, मोलों की संख्या चौसठ में चार से भाग सोलह मोल इसका आंसर निकल कर आपको चलाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन एक सौ चार नंबर क्वेश्चन, एक सौ चार में कहा गया नाइट्रिक एसिड की तिरसठ ग्राम मात्रा में कितने अणु मौजूद हैं, परमाणु द्रव्यमान एन बराबर चौदह, एच बराबर एक, जीरो, ऑक्सीजन ओ बराबर सोलह। तो बताइए इसका एक सौ चार का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ चार का 104 का देखिए क्या हो जाएगा, 104 का ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा, छः दशमलव जीरो दो गुने दस पावर तेईस इसका आंसर होगा। अब देखिए इसमें जो होगा इसका कितना हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका 104 का आंसर हो जाएगा सी। तो जैसे कि देख सकते हैं क्वेश्चन को, जैसे कि देख सकते हैं nitric, nitric acid N H N O three का अनुभार क्या होता है, एच का एक होता है प्लस एन का होता है चौदह प्लस, उसके बाद देखिए थ्री है ओ थ्री तो थ्री गुना थ्री हो जाएगा गुने ओ का कितना सोलह, तो जोड़िएगा तो तिरसठ टोटल आ जाएगा। उसका मोल की संख्या निकाल, पदार्थ का ग्राम में भार अनुभार पर कितना है तिरसठ, और तिरसठ अनुभार कितना तिरसठ है, भाग जे एक आएगा। उसके बाद देखिए क्या करना है, उस अवोगाड्रो के नियम के अनुसार किसी तत्व के एक मोल में उपस्थित अणुओं की संख्या कितनी होती है, तो छः दशमलव जीरो दो तीन गुने दस पर पावर तेईस अणु होती है, छः दशमलव जीरो तेईस गुने दस पर पावर तेईस अणु होती है। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन, एक सौ पाँच में कहा कॉपर के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं, बताइए। एक सौ पाँच का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ पाँच का क्या हो जाएगा, एक सौ पाँच का सी हो जाएगा, छः दशमलव जीरो बाईस गुने दस पर पावर तेईस इसका आंसर एक सौ पाँच का सी हो जाएगा, एक सौ पाँच का सी इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए क्वेश्चन आ गया एक सौ छः नंबर क्वेश्चन, एक सौ छः का पच्चीस ग्राम मीटर में सल्फ्यूरिक अम्ल में कितने मोल होते हैं, बताइए। एक सौ छः का आंसर, एक सौ छः का क्या हो जाएगा, एक सौ छः का, एक सौ छः का डी हो जाएगा जीरो दशमलव दो सौ पचपन। तो जैसे जैसे कैसे हो जाएगा, पच्चीस ग्राम मीटर में सल्फ्यूरिक अम्ल में कितने मोल होते हैं, तो जैसे देखिए क्वेश्चन में सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four का अनुभार दो गुने एक, एच कितना है एक है, तो दो एच कितना एक, एक गुना हो गया प्लस सल्फर कितना बत्तीस प्लस ऑक्सीजन कितना सोलह और गुने चार, तो कितना टोटल अंठानवे ग्राम मीटर हो जाएगा। और सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four का अनुभार कितना है पच्चीस ग्राम मीटर है, कितना है पच्चीस ग्राम मीटर। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए क्वेश्चन में ग्राम मीटर है, उसके बाद उसके बाद देखिए मोलों की संख्या, पदार्थ का ग्राम में भार कितना 25 है, पदार्थ का अणुभार कितना अंठानवे, जब भाग दीजिएगा जीरो दशमलव दो पाँच पाँच आ जाएगा। तो अतः 25 ग्राम सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four के जीरो दशमलव दो पाँच पाँच मोल होता है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन आ गया। उसके बाद देखिए क्वेश्चन आ गया 107 नंबर क्वेश्चन। 107 में कहा है किसी भी पदार्थ के एक अणु में छः दशमलव जीरो टू थ्री गुने दस पावर तेईस कण शामिल हैं, यदि सी ओ टू में तीन दशमलव जीरो एक एक पाँच गुने दस पावर तेईस कण मौजूद हैं तो सी ओ टू के अणु की संख्या क्या है? तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? 107 का, 107 का ए हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच, जीरो दशमलव पाँच। और देखिए कैसे होगा वो देखिए, अवोगाड्रो की संख्या एन ओ कितना होता है? जीरो दशमलव छः दशमलव जीरो दो तीन गुने दस पर पावर तेईस। सी ओ टू में कणों की संख्या एन क्या होता है? तीन दशमलव जीरो एक एक पाँच गुने दस पर पावर तेईस। अब देखिए एन हमको निकालना है तो दिए गए कणों की संख्या एन, अवोगाड्रो की संख्या एन जीरो, तो क्या है दिए गए कणों की संख्या टोटल कितना दिया गया? तीन दशमलव जीरो एक एक पाँच गुना दस पर पावर तेईस। और उसके बाद अवोगाड्रो की संख्या कितना? छः दशमलव जीरो दो तीन गुना दस पर पावर तेईस। जब इसको सॉल्व करिएगा तो आपको जीरो दशमलव पाँच आ जाएगा, जीरो दशमलव पाँच आ जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए 108 नंबर क्वेश्चन। 108 में कहा गया एस ओ टू के जीरो दशमलव छः मोल में सल्फर के कितने परमाणु मौजूद होते हैं? बताइए 108 का आंसर। 108 का बी हो जाएगा तीन दशमलव छः एक तीन गुने दस पर पावर बाईस परमाणु। अब देखिए कैसे होगा वो देखिए, सल्फर डाइऑक्साइड के जीरो दशमलव छः मोल में सल्फर के परमाणु की संख्या क्या होगा? एक मोल में सल्फर में कितना था? छः दशमलव जीरो दो दो गुने दस पर पावर तेईस परमाणु। जीरो दशमलव छः मोल में सल्फर में क्या होगा? जीरो छः दशमलव जीरो दो दो गुने दस पर पावर तेईस। और टोटल जब गुना करिएगा जीरो दशमलव छः से परमाणु से तो टोटल आपको निकल कर कितना आ जाएगा? तीन दशमलव छः एक तीन दो गुने दस पर पावर तेईस परमाणु। तो क्या कहा गया? आरआरबी ने उत्तर को तीन दशमलव छः छः वन थ्री गुने दस पर पावर बाईस परमाणु माना। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन, एक सौ नौ में कहा गया एच ई हीलियम में चौवन ग्राम में कितने मो-, मोल मौजूद होते हैं? बताइए एक सौ नौ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ नौ का ए हो जाएगा, एक सौ नौ का ए हो जाएगा, ऑप्शन ए तेरह दशमलव पाँच मोल, तेरह दशमलव पाँच मोल इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन आ गया, जैसे देखिए क्वेश्चन में हीलियम का द्रव्यमान कितना है चौवन ग्राम, हीलियम के मोलर द्रव्यमान कितना है चार। उसके बाद देखिए चार ग्राम प्रति मोल। उसके बाद मोलों की संख्या को एन निकालना है तो दिए गए द्रव्यमान कितना है चौवन, और मोलों की द्रव्यमान कितना चार, जब भाग दीजिएगा तेरह दशमलव पाँच मोल आ जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ दस नंबर क्वेश्चन, एक सौ दस में कहा गया के सी एल के जीरो दशमलव पाँच मोल में कितने अणु होते हैं? तो बताइए एक सौ दस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ दस का, एक सौ दस का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा तीन दशमलव जीरो एक गुणे दस पर पावर तेईस। तो देखिए कैसे होगा, अणुओं, अणुओं की संख्या बराबर मोल गुणे एवोगाड्रो की संख्या, तो के सी एल के जीरो दशमलव पाँच मोल में अणुओं की संख्या बराबर क्या होगा? जीरो दशमलव पाँच गुणे दस छः दशमलव जीरो दो गुणे दस पर पावर तेईस, तो टोटल सॉल्व करिएगा तीन दशमलव जीरो एक गुणे दस पर पावर तेईस हो जाएगा। उसके बाद देखिए के सी एल के जीरो दशमलव पाँच मोल में तीन दशमलव जीरो एक गुणे दस पर पावर तेईस अणु, जहाँ छः दशमलव छ-, दशमलव जीरो दो गुणे दस पर पावर तेईस एवोगाड्रो की संख्या माना है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन आ गया एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया, एक सौ पंद्रह नहीं होगा क्योंकि एक सौ नौ, उसके बाद एक सौ दस के बाद एक सौ ग्यारह होगा। एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, सी ओ टू के दस मोल्स का द्रव्यमान कितना होता है? बताइए एक सौ ग्यारह का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ ग्यारह का, एक सौ ग्यारह का बी हो जाएगा चार सौ चालीस, कितना हो जाएगा? चार सौ चालीस। जैसे कैसे होगा वो देखिए, सी ओ टू के एक मोल का द्रव्यमान सी प्लस ओ टू का द्रव्यमान सी कितना बारह, ऑक्सीजन कितना सोलह गुने दो, तो टोटल जब चौवालीस हो जाएगा। सी ओ टू के दस मोल का द्रव्यमान तो चौवालीस गुने दस चार सौ चालीस, इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन, एक सौ बारह में कहा गया एवोगाड्रो की संख्या एन ए बराबर छः दशमलव जीरो दो गुने दस पर पावर तेईस मोल है, तो किसी त्रिपरमाणु गैस के जीरो दशमलव एक मोल में परमाणुओं की संख्या क्या है? बताइए। एक सौ बारह का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ बारह का, एक सौ बारह का ए हो जाएगा छः दशमलव जीरो दो गुने दस पर पावर बाईस, इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तेरह क्या कहा गया, सी एच फोर के जीरो दशमलव एक मोल का द्रव्यमान कितना है, कितना हो बताइए कितना हो जाएगा। एक सौ तेरह का आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा एक दशमलव छः ग्राम। तो कैसे होगा वो देखिए, मीथेन का अणुसूत्र सी एच फोर, मीथेन का अणुभार कितना होता है बारह दशमलव जीरो एक प्लस, उसके बाद देखिए एच फोर, तो फोर गुने एच का कितना एक दशमलव जीरो जीरो आठ, अब सॉल्व करिएगा सोलह दशमलव जीरो चार दो ग्राम आ जाएगा। मीथेन के एक मोल का द्रव्यमान कितना होता है सोलह दशमलव जीरो चार दो ग्राम, तो जीरो दशमलव एक मोल मीथेन का द्रव्यमान कितना हो जाएगा सोलह दशमलव जीरो चार दो गुने गुने जीरो एक, तो टोटल कितना एक दशमलव छः ग्राम हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौदह नंबर क्वेश्चन, एक सौ चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौदह में कहा गया कार्बन के परमाणु का द्रव्यमान बारह और हीलियम का परमाणु द्रव्यमान चार है, तो बताइए कि प्रत्येक तत्व के एक एक मोल हेतु निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए इसका कौन सा कथन इसका सत्य है। एक सौ चौदह का, एक सौ चौदह का डी इसका सत्य है। एक मोल कार्बन में एक मोल हीलियम में उपस्थित परमाणुओं की संख्या के बराबर होती होगी, इसका ऑप्शन डी सही है। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन, एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पंद्रह में कहा गया पा, पानी के एक मोल में कितने अणु मौजूद होते हैं, बताइए। एक सौ पंद्रह का, एक सौ पंद्रह का आंसर क्या है, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा छः दशमलव जीरो दो गुणे दस पर पावर तेईस अणु। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ सोलह नंबर क्वेश्चन, एक सौ सोलह में कहा गया सल्फर के परमाणु द्रव्यमान बत्तीस यू है, सल्फर की सोलह ग्राम मात्रा में मोलों की संख्या कितनी होगी, बताइए। एक सौ सोलह का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ सोलह का हो जाएगा बी, सल्फर का जीरो दशमलव पाँच मोल। तो देखिए कैसे होगा वो देखिए, जैसे देखिए मोलों की संख्या, सल्फर की मात्रा कितना सोलह है, सल्फर का परमाणु द्रव्यमान बत्तीस है, जब सॉल्व करिएगा तो कितना जीरो दशमलव पाँच मोल आ जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ सत्रह नंबर क्वेश्चन, एक सौ सत्रह में कहा गया साठ ग्राम हीलियम में मोलों की संख्या क्या होगी, बताइए। एक सौ सत्रह का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ सत्रह का सी हो जाएगा, कितना हो जाएगा सी पंद्रह मोल, कितना हो जाएगा पंद्रह मोल। तो कैसे होगा वो देखिए, देखिए कैसे होगा। टोटल कितना दिया गया वो देखिए, साठ ग्राम हीलियम दिया गया है, साठ ग्राम हीलियम, मोलों की संख्या पूछा है, तो हीलियम कितना होता है, हीलियम का कितना होता है, तो कहा गया चार, हीलियम का जो होगा तो कहा गया साठ ग्राम हीलियम में एच ई में मोलों की संख्या, तो हीलियम कितना होता है चार होता है, तो उसका कितना दिया गया है साठ ग्राम हीलियम, साठ ग्राम दिया गया, साठ में चार से भाग दीजिए, पंद्रह मोल इसका आंसर निकल कर आपको चलाएगा, क्योंकि हीलियम का अनुभार कितना होता है चार होता है, और हीलियम का भार दिया गया साठ ग्राम। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ अठारह नंबर क्वेश्चन, एक सौ अठारह में कहा गया पाँच सौ चालीस ग्राम ग्लूकोज में उपस्थित मोलों की संख्या कितनी है, बताइए। एक सौ अठारह का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ अठारह का ए हो जाएगा, एक सौ अठारह का ए हो जाएगा इसका आंसर तीन हो जाएगा। उसके बाद देखिए कैसे तीन होगा वो देखिए, कैसे तीन होगा वो देखिए, अठारह व उन्नीस नंबर कैसे होगा वो देखिए, अठारह का। तो जैसे देखिए पाँच सौ चालीस ग्राम ग्लूकोज है, उसमें उपस्थित मोलों की संख्या पूछा गया, तो ग्लूकोज का जो होता है कितना होता है, ग्लूकोज का अनुभार कितना होता है वो देखिए, ग्लूकोज का ग्लूकोज का देखिए, ग्लूकोज का यहाँ ग्लूकोज का भार है 540 ग्राम और ग्लूकोज का अनुभार कितना हो जाएगा 140, कितना हो जाएगा 140। तो जो सी सी सिक्स एच ट्वेल्व सी ओ सिक्स, इसका जब अनुभार निकालिएगा तो 180 हो जाएगा। और हमको दिया क्या गया वो देखिए, दिया गया है एन बराबर कितना दिया गया, ग्लूकोज का भार दिया गया 540 और 140 अनुभार है तो उसको भाग दीजिएगा 3 मोल आ जाएगा आंसर। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ उन्नीस में कहा गया एच ई हीलियम के 12 केजी में डैश अणु उपस्थित होते हैं। तो बताइए इसका हीलियम में, उसके बाद देखिए कैसे क्या करना है। इसका देखिए आंसर हो जाएगा एक सौ उन्नीस का, एक सौ उन्नीस का बी हो जाएगा तेरह, कितना हो जाएगा तेरह। तो चलिए कैसे तेरह होगा वो देखिए। जैसे देखिए पदार्थ का भार कितना है बावन है, तो हीलियम का अनुभार कितना हो जाएगा चार, चार में तेरह से भाग बावन भाग दीजिएगा कितना तेरह आ जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ बीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ बीस में कहा गया एवोगाड्रो की संख्या एन ए का अर्थ क्या है। एक सौ बीस का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। एक सौ बीस का, एक सौ बीस का बी हो जाएगा, किसी तत्व के एक ग्राम परमाणु में परमाणुओं की संख्या, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ इक्कीस में कहा गया अवोगाड्रो की संख्या डैश के समतुल्य है। तो बताइए एक सौ इक्कीस का आंसर क्या हो जाएगा। एक सौ इक्कीस का ऑप्शन ए हो जाएगा छः दशमलव जीरो दो दो एक चार गुने दस पर पावर तेईस। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए एक सौ बाईस नंबर क्वेश्चन, एक सौ बाईस में एवोगाड्रो की संख्या द्वारा निरूपित की जाती है, तो किससे निरूपित किया जाता है एक सौ बाईस का बताइए। एक सौ बाईस का बी हो जाएगा N O zero, N N zero. उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन, एक सौ तेईस में कहा गया सी ओ टू के अस्सी ग्राम में मौजूद अणुओं की संख्या क्या होगी। एक सौ तेईस का बताइए आंसर क्या हो जाएगा। एक सौ तेईस का ए हो जाएगा दो, इसका दो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। कैसे होगा वो देखिए एक सौ तेईस का देखिए एक सौ तेईस का तो देखिए सी ओ टू का अनुभार कितना है चौवालीस, सी ओ टू का कुल भार कितना अट्ठासी ग्राम, अट्ठासी में चौवालीस से भाग दीजिएगा दो, इसका आंसर निकल कर चल आएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए एक सौ चौबीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ चौबीस में कहा एक ग्राम हाइड्रोजन में कितने अणु होते हैं, तो बताइए एक सौ चौबीस का आंसर क्या हो जाएगा। एक सौ चौबीस का, एक सौ चौबीस का डी हो जाएगा तीन दशमलव जीरो एक गुने दस पर पावर तेईस, इसका एक सौ चौबीस का डी हो जाएगा, एक सौ चौबीस का डी।
उसके बाद देखिए 125 नंबर क्वेश्चन, 125 में देखिए क्या है, तो बर्जिलियस की परिकल्पना तत्व के प्रतीक। 125 का देखिए आंसर बताइए क्या हो जाएगा। निम्न में से किस तत्व के लिए प्रतीक में दो अक्षर शामिल हैं? तो बताइए 125 का आंसर क्या हो जाएगा। 125 का सी हो जाएगा लोहा। क्या हो जाएगा? लोहा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए 126 नंबर क्वेश्चन, 126 में कहा गया निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने सुझाव दिया था कि तत्वों के प्रतीकों का निर्माण तत्व के नाम के एक या दो अक्षर से किया जा सकता है? तो बताइए कौन ऐसे कहे थे, कौन वैज्ञानिक कहे थे? 126 का, 126 का ए हो जाएगा बर्जिलियस साहब ने कहे थे, कहे थे। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन 127 नंबर क्वेश्चन, 127 देखिए कहा गया, 127 में कहा गया निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने सुझाव दिया तत्वों के प्रतीक तत्व के नाम के एक या दो अक्षर से बने हैं? तो बताइए कौन से ऐसे वैज्ञानिक कहे थे? 127 का, 127 का सी हो जाए बर्जिलियस साहब ने। कौन कहे थे? ऑप्शन सी बर्जिलियस। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन 128 नंबर क्वेश्चन देखिए, 128 में कहा गया डैश ने सुझाव दिया था कि तत्वों के प्रतीक को तत्व के नाम से एक या दो अक्षर से बनाया जा सकता है। तो बताइए 128 का आंसर क्या हो जाएगा? 128 का डी हो जाएगा बर्जिलियस। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन 129 नंबर क्वेश्चन, 129 में कहा गया निम्न में से किस तत्व के प्रतीक में केवल एक अक्षर है? बताइए 129 का, 129 का बी हो जाएगा कार्बन। क्या हो जाएगा? Carbon, option B. उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए 130 नंबर क्वेश्चन, 130 में कहा गया दिया गया प्रतीक डैश तत्वों के प्रतिनिधित्व करता है। तो बताइए कौन हो जाएगा इसे 130 का आंसर। 130 का डी हो जाएगा हाइड्रोजन। क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन। उसके बाद चलिए 131 नंबर क्वेश्चन देखिए, 131 नंबर क्वेश्चन, 131 में कहा गया रासायनिक प्रतीक का पहला अक्षर हमेशा डैश में लिखा जाता है। बताइए 131 का आंसर क्या हो जाएगा? 131 का बी हो जाएगा बड़े अक्षर में। क्या होगा? बड़े अक्षर, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए 132 नंबर क्वेश्चन, 132 नंबर क्वेश्चन देखिए, धातु अधातु और उपधातु पर आधारित। 132 में कहा गया डैश की प्रकृति विद्युत धनात्मक होती है। तो किसका धनात्मक होती है? धातु या धातु या उपधातु या अर्धधातु का। बताइए इसका आंसर 132 का, 132 का बताइए क्या होगा? बी हो जाएगा। बी क्या होता है? धातु होता है, धनात्मक होता है, और धातु क्या होता है? ऋणात्मक होता है। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए 133 नंबर क्वेश्चन, 133 देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया, 133 में कहा गया धातु का वह गुण कौन सा जिसके कारण उस तार के रूप में ढाला जा सकता है। बताइए 133 का आंसर क्या हो जाएगा? 133 का हो जाएगा सी हो जाएगा तन्यता, क्या हो जाएगा? तन्यता। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, 134 नंबर क्वेश्चन, 134 में कहा गया डैश प्रकृति में विद्युत धनात्मक होती है। तो बताइए क्या जो ऑप्शन ए इसका होता है धातु, इसका आंसर हो जाएगा 134 का। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, 135 नंबर क्वेश्चन, 135 में कहा गया धातु में एक मुक्त इलेक्ट्रॉन के पथ का आकार होता है। बताइए 135 का आंसर क्या हो जाएगा? 135 का, 135 का क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, वक्र। क्या हो जाएगा? वक्र। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, 136 में कहा गया धातुओं के किस गुण के कारण उनके पत्थर फाइल बनाने में आसानी होती है। तो बताइए 136 का आंसर क्या हो जाएगा? 136 का क्या हो जाएगा? 136 का ए हो जाएगा, आघात बधनेता, ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन, 137 देखिए, 137 में कहा गया धातुओं की पतली तार के रूप में ढलने की विशेषता क्या कहलाती है। बताइए 137 का, 137 का सी हो जाएगा तन्यता, क्या हो जाएगा? तन्यता। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, आगे 138 नंबर क्वेश्चन देखिए, 138 में धातुओं की पतली चादर के रूप में परिवर्तित किए जाने की क्षमता को क्या कहा जाता है। बताइए 138 का आंसर क्या हो जाएगा? 138 का डी हो जाएगा, आघात बधिनता, आघात बधिनता इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनचालीस में कहा निम्नलिखित में से कौन सा धातुओं के बारे में गलत है। बताइए एक सौ उनचालीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ उनचालीस का, एक सौ उनचालीस का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा, वे विद्युत ऋणात्मक होते हैं। धातुएं के कौन सा गलत है? इसका ऑप्शन डी गलत है। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ चालीस देखिए कहा गया धातु अपनी वास्तविक स्थिति डैश विद्यमान होती है। बताइए एक सौ चालीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ चालीस का बी हो जाएगा, मुक्त स्थिति में। क्या होगा? मुक्त स्थिति में। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन, एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ इकतालीस में देखिए कहा गया, निम्न में से क्या अधातुओं को भौतिक गुण नहीं है? तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा, भौतिक गुण कौन ऐसा अधातु का भौतिक गुण नहीं है? एक सौ इकतालीस का बताइए क्या हो जाएगा, एक सौ इकतालीस ये हो जाएगा, केवल ठोस अवस्था में होते हैं, केवल ठोस अवस्था में होते हैं। ऑप्शन ए इसका सही होगा, इसका भौतिक गुण नहीं है। कौन इसका भौतिक गुण नहीं है? Option A. उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ बयालीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ बयालीस में कहा गया निम्नलिखित में से क्या ठोस, द्रव और गैस तीनों के रूप में पाया जाता है? बताइए एक सौ बयालीस का, एक सौ बयालीस का सी हो जाएगा, और धातु जो है तीनों रूप में पाया जाता है। उसके बाद ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन, एक सौ तैंतालीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ तैंतालीस में कहा गया धातुओं के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? बताइए एक सौ तैंतालीस का, एक सौ तैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ तैंतालीस का बी हो जाएगा। सभी धातु, सभी धातु पारे की छोड़कर तरल में है और मुलायम है। ये क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। धातु के संबंध निम्न में कौन सा गलत कथन गलत है? तो ये गलत है, ऑप्शन बी इसका गलत है। सभी धातु पारे को छोड़कर तरल में और मुलायम, ये गलत है। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौवालीस में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक नम्न एवं लचीली है? तो बताइए एक सौ चौवालीस का, एक सौ चौवालीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा ए जी, ए जी इसका आंसर एल्युमिनियम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एल्युमिनियम नहीं होगा, ये क्या सिल्वर है, चांदी है। तो क्या ऑप्शन ए इसका सही होगा? निम्न में से कौन सी धातु सबसे अधिक नम और लचीली है? तो ए जी इसका आंसर, आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन, उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ पैंतालीस में कहा गया लोहे की कठोर और मजबूत बनाने के लिए निम्न में से क्या मिलाया जाता है? बताइए एक सौ पैंतालीस का, एक सौ पैंतालीस का सी हो जाएगा कार्बन, क्या हो जाएगा? कार्बन इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ छियालीस डैश सबसे नम नमनीय तन्यताशील धातु है। बताइए एक सौ छियालीस आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ छियालीस का, एक सौ छियालीस का बी हो जाएगा ए यू सोना, क्या हो जाएगा? सोना इसका ए यू इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ सैंतालीस देखिए, एक सौ सैंतालीस में कहा गया मैली, मैलिएबल, मैलिएबल के डैश के गुण को दर्शाता है। तो बताइए एक सौ सैंतालीस आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ सैंतालीस का बी हो जाएगा धातु, क्या हो जाएगा? धातु। उसके बाद देखिए क्वेश्चन एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ अड़तालीस में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा सामान तापमान पर द्रव अवस्था में होता है? तो बताइए एक सौ अड़तालीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ अड़तालीस का सी हो जाएगा, एक सौ अड़तालीस का सी हो जाएगा गैलियम, क्या हो जाएगा? गैलियम इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन, एक सौ उनचास में कहा गया एक धातु के उस गुण को क्या कहा जाता है जिसमें उसकी सतह चमकदार होती है? बताइए एक सौ उनचास का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ उनचास का डी हो जाएगा धात्विक चमक, क्या हो जाएगा? धात्विक चमक। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक डेढ़ सौ नंबर क्वेश्चन देखिए, डेढ़ सौ में कहा गया धातु आघात वर्धनीय और कोमल होती है क्योंकि, क्योंकि ये बताइए एक सौ डेढ़ सौ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ पचास का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका हो जाएगा धातु के परमाणु की परतें एक दूसरे पर फिसल सकती है, ये आघात कोमल होती है क्योंकि धातु परमाणु के परतें एक दूसरे से फिसल सकती है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, आगे देखिए क्वेश्चन एक सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन, एक सौ इक्यावन में कहा गया धातुओं का वह गुण जिसके कारण उन्हें चपटा किया जा सकता है उसे आघात वर्धनीयता कहा जाता है। इनमें से कौन से आघात वर्धनीयता का उदाहरण नहीं है? बताइए इसमें कौन उदाहरण नहीं है आघात वर्धनीयता का उदाहरण एक सौ इक्यावन का नहीं है। एक सौ इक्यावन का बी जो होगा इंडियन पन्नी, इंडियम, इंडियम पन्नी जो होगा इसका उदाहरण आघात वर्धनीयता का नहीं है। और सब है, जैसे देखिए स्वर्ण पत्र है, लिथियम फॉयल है, चांदी का फॉयल है, लेकिन कौन नहीं, ऑप्शन बी इंडियम पन्नी नहीं है। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए एक सौ बावन नंबर क्वेश्चन, एक सौ बावन देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया। एक सौ बावन में कहा गया धातुओं के ऑक्साइड में आमतौर पर डैश होते हैं। तो बताइए एक सौ बावन का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ बावन का, एक सौ बावन का ए हो जाएगा बेसिक। क्या हो जाएगा? धातु का ऑक्साइड आमतौर पर क्या होते हैं? बेसिक होते हैं। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए, एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तिरपन में कहा गया वह धातु कक्षीय ताप पर तरल होती है। तो बताइए एक सौ तिरपन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा ब्रोमीन। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी ब्रोमीन इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन एक सौ चौवन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौवन में कहा गया डैश एकमात्र अधातु जो तरल अवस्था में मौजूद है। तो बताइए एक सौ चौवन का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ चौवन का ए हो जाएगा ब्रोमीन। क्या हो जाएगा? ब्रोमीन इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन एक सौ पचपन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पचपन में कहा गया डैश तरल अवस्था में पाई जाने वाले अधातु है। तो बताइए एक सौ पचपन का, एक सौ पचपन का क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ब्रोमीन। क्या हो जाएगा? ब्रोमीन, इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन, एक सौ छप्पन देखिए, एक सौ छप्पन में कहा गया सौर पैनल में निम्न में से कौन सी धातु प्रयुक्त होती है? बताइए एक सौ छप्पन का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, सिलिकॉन। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सिलिकॉन, इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ संतावन नंबर क्वेश्चन, एक सौ संतावन में कहा गया वह धातुओं की ऑक्साइड प्रकृति में डैश होती है, होते हैं। बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ संतावन का, एक सौ संतावन का बी हो जाएगा, अम्लीय। क्या हो जाएगा? अम्लीय, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ अंठावन नंबर क्वेश्चन, एक सौ अंठावन में कहा गया वह धातु ऑक्साइड आमतौर पर डैश होते हैं। बताइए एक सौ अंठावन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, अम्लीय होते हैं। क्या होते हैं? अम्लीय। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनसठ, एक सौ उनसठ में कहा गया जिन तत्वों में धातुएं और अधातु के बीच के मध्यवर्ती गुण होते हैं उन्हें उपधातु मेटलॉइड कहा जाता है। निम्न निम्नलिखित में से किस किसे उपधातु मेटलॉइड के रूप में जाना जाता है? बताइए मेटलॉइड के रूप में, उपधातु के रूप में किसे जाना जाता है? एक सौ उनसठ का, एक सौ उनसठ का डी जर्मेनियम को किसे जाना जाता है? जर्मेनियम का ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ साठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ साठ में कहा निम्नलिखित में से किसका उपयोग सर्वाधिक आम तौर पर सौर सेलों में अर्धचालक के रूप में किया जाता है? बताइए एक सौ साठ का, एक सौ साठ का बी हो जाएगा जी ए ए एस, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका आंसर एक सौ साठ का क्या हो जाएगा? बी, गैलियम और आर्सेनियम। क्या हो जाएगा? गैलियम, जी से जी ए से गैल, क्या जी ए से गैलियम, ए एस से आर्सेनिक, ऑप्शन बी। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ इकसठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ इकसठ में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी एक उपधातु है? बताइए एक सौ इकसठ का, एक सौ इकसठ का डी हो जाएगा सिलिकॉन, सिलिकॉन क्या है? उपधातु है। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ बासठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ बासठ में कहा डैश को वैद्युत ऋणात्मक तत्वों के रूप में जाना जाता है क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके ऋणावेशित आयन बनाते हैं। तो बताइए एक सौ बासठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ बासठ का सी हो जाएगा, अधातु क्या है? अधातु। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ तिरसठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ तिरसठ में क्या कहा गया वो देखिए, और धातुओं के गुणधर्मों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सामान्यतः सत्य नहीं है? तो बताइए एक सौ तिरसठ में कौन सत्य नहीं है? चार ऑप्शन में, चार ऑप्शन बताइए कौन सत्य नहीं है। ऑप्शन ए चालक सत्य नहीं है, चालक सत्य नहीं और सब सत्य है। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ चौसठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ चौसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौसठ में कहा निम्नलिखित में, निम्नलिखित विकल्प में से कौन सा उपधातु को गुणधर्म है? बताइए एक सौ चौसठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ चौसठ का सी हो जाएगा, अर्धचालक। क्या हो जाएगा? अर्धचालक उपधातु का गुणधर्म है। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ पैंसठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ पैंसठ में कहा धातुएं के विद्युत की अच्छी सुचालक होती है क्योंकि उनमें बहुत सारे ढीले आबंधित डैश होते हैं। तो बताइए एक सौ पैंसठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ पैंसठ का सी हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन। क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन, इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ छियासठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ छियासठ का हो जाएगा निम्न, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? बताइए एक सौ छियासठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ छियासठ का सी हो जाएगा, वह धातुएं धनायन बनाती है, वह धातु धनायन बनाती है। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन देखिए एक सौ सड़सठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ सड़सठ मिश्रण को अलग करने की प्रमुख विधियां। एक सौ सड़सठ देखिए, निम्नलिखित में से कौन उत्पादन कर सकता है? बताइए एक सौ सड़सठ का, एक सौ सड़सठ का क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, अमोनिया क्लोराइड। क्या हो जाएगा? अमोनिया क्लोराइड, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। उसके बाद एक सौ अड़सठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ अड़सठ देखिए, एक सौ अड़सठ निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन नहीं है ये बताइए। एक सौ उत्पादन नहीं है ये बताइए, एक सौ अड़सठ का ऑप्शन ए बर्फ उत्पादन नहीं है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन एक सौ उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ उनहत्तर देखिए कहा गया निम्न में से कौन सी विधि जल को पंकिल जल से अलग करेगी? बताइए एक सौ उनहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ उनहत्तर का डी हो जाएगा, निष्कंदन। क्या जाएगा? निष्कंदन इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ सत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ सत्तर में जल शोधन में कौन सी प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है? बताइए एक सौ सत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ सत्तर का बी हो जाएगा, विपरीत परासरण, विपरीत परासरण ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन एक सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ इकहत्तर में कहा गया इनमें से किसे जल को शुद्ध बनाने हेतु प्रयोग में लाया जाता है? तो बताइए एक सौ इकहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ इकहत्तर का सी हो जाएगा। एक सौ इकहत्तर का रिवर्स परासरण, रिवर्स परासरण इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। उसके बाद एक सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ बहत्तर में कहा गया विलनीकरण, डी डिसालिसेशन, डिसालिनेशन, डिसालिनेशन क्या है ये बताइए। विलकीकरण या डिसालिनेशन क्या है ये बताइए। एक सौ बहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ बहत्तर का, एक सौ बहत्तर का बी हो जाएगा। यह ऐसी प्रक्रिया है जिसमें नमकीन पानी से खनिज पदार्थ को अलग करती है। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ तिहत्तर में क्या कहा गया वो देखिए। पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? बताइए एक सौ तिहत्तर का, एक सौ तिहत्तर का ए हो जाएगा विद्युत विघटन। क्या जाएगा? विद्युत विघटन। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ चौहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ चौहत्तर में क्या कहा गया? निम्नलिखित में से कौन एक उत्पादन पदार्थ नहीं है? बताइए एक सौ चौहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, सोडियम सल्फेट जो है उत्पादन नहीं है। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ पचहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ पचहत्तर में कहा गया निम्नलिखित में से किसका उत्पादन किया जा सकता है? बताइए एक सौ पचहत्तर का, एक सौ पचहत्तर का ए का अमोनिया क्लोराइड का उत्पादन किया जा सकता है। आगे देखिए क्वेश्चन एक सौ छिहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ छिहत्तर में कहा गया सोडियम क्लोराइड से अमोनिया क्लोराइड को अलग करने के लिए आप निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का उपयोग करेंगे? बताइए एक सौ छिहत्तर का, एक सौ छिहत्तर का बी हो जाएगा, एक सौ छिहत्तर का बी हो जाएगा उत्पादन या सब्लिमेशन, सब्लिमेशन इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ सतहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा मिश्रण अलग अलग कीपो फनल द्वारा अलग किया जा सकता है? बताइए एक सौ सतहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ सतहत्तर का सी हो जाएगा, तेल और पानी, तेल और पानी। उसके बाद एक सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ अठहत्तर, समुद्र के पानी को अलवणीकरण के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले तकनीक में से एक है। बताइए एक सौ अठहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ अठहत्तर का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, आसवन। क्या हो जाएगा? आसवन, इसका आंसर ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ उनासी नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ एन ए सी एल और H H N H four C L के मिश्रण को पृथक करने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग किया जा सकता है? बताइए एक सौ उनासी का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ उनासी का बी हो जाएगा, उद्पातन। क्या हो जाएगा? उद्पातन, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद एक सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन, पदार्थ का अवस्था में परिवर्तन। एक सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कारक वाष्पीकरण दर को कम करता है? बताइए एक सौ अस्सी का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ अस्सी का बी हो जाएगा, नमी। क्या हो जाएगा? नमी, इसका ऑप्शन बी इसका सही होगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ इक्यासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ इक्यासी में कहा गया डैश एक सतह की घटना है। बताइए एक सौ इक्यासी का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, वाष्पीकरण। क्या हो जाएगा? वाष्पीकरण। उसके बाद देखिए क्वेश्चन एक सौ बिरासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ बिरासी, तरल अवस्था से गैसीय अवस्था में रूपांतर को क्या कहा जाता है? बताइए एक सौ बिरासी का, एक सौ बिरासी का क्या हो जाएगा? एक सौ बिरासी का सी हो जाएगा, वापसीकरण। क्या हो जाएगा? वापसीकरण, इसका ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ तिरासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ तिरासी में कहा गया मध्यवर्ती तरल अवस्था से गुजरने बिना एक पदार्थ का ठोस अवस्था से गैस अवस्था में परिवर्तित होता है। तो बताइए एक सौ तिरासी का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ तिरासी का ए हो जाएगा, उद्पातन इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ चौरासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ चौरासी, द्रव के ठोस में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? एक सौ चौरासी का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? एक सौ चौरासी का सी हो जाएगा, हिमीकरण। क्या हो जाएगा? हिमीकरण इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ पचासी नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पचासी बिलियन, एक सौ पचासी देखिए बिलियन पर आधारित प्रश्न, ब्राउन नियम, ब्राउनियन गति की खोज किसने की? ब्राउन ब्राउनियन गति की खोज किसने की थी बताइए? एक सौ पचासी का, एक सौ पचासी का सी हो जाएगा, रॉबर्ट ब्राउन ने, रॉबर्ट ब्राउन ने, ब्राउन ने। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ छियासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ छियासी देखिए, दो या दो, दो या अधिक पदार्थों के एक सजातीय मिश्रण डैश कहा जाता है। बताइए एक सौ छियासी का, एक सौ छियासी का क्या आंसर हो जाएगा? एक सौ छियासी का डी हो जाएगा, विलियन। क्या हो जाएगा? विलियन इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन एक सौ सतासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ सतासी विलेय और विलायक के समांग मिश्रण कहलाता है। बताइए एक सौ सतासी का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ सतासी का बी हो जाएगा, बिलियन इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बिलियन इसका आंसर, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद एक सौ अट्ठासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ अट्ठासी में देखिए कहा गया एक बिलियन में पानी की 320 ग्राम मात्रा में सैतालीस ग्राम लवण की मात्रा है, द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा विलयन की सांद्रता की गणना कीजिए। बताइए एक सौ अट्ठासी का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ अट्ठासी का बी हो जाएगा, बारह दशमलव आठ प्रतिशत, बारह दशमलव आठ प्रतिशत। अब कैसे होगा वो देखिए आपको बताते हैं। जैसे देखिए किसी विलयन में पानी की मात्रा 320 ग्राम दिया गया है तथा विलायक की मात्रा सैंतालीस ग्राम दिया गया है, तो विलयन की द्रव्यमान प्रतिशत में कहा गया। तो देखिए करना क्या है आपको वो देखिए, करना क्या है वो देखिए। देखिए विलायक की ग्राम कितना सैंतालीस ग्राम दिया गया है और टोटल कितना हमको दिया है सैंतालीस दिया गया है, और कितना हमको दिया गया है वो देखिए कितना दिया गया है। पानी की मात्रा विलयन में पानी की मात्रा कितना तीन सौ, तीन सौ बीस ग्राम, तीन सौ बीस ग्राम दिया गया है। तो देखिए इसमें क्या है, ऊपर जो सैंतालीस जो लिखे हैं उसको क्या नीचे हमको ऐड कर देना सैंतालीस को, उसको जोड़ में तीन सौ बीस को जोड़ में, और उसके बाद सौ से गुना कर दीजिएगा, प्रतिशत आपको बारह दशमलव आठ अस्सी प्रतिशत आपको आंसर निकल कर चलाएगा। तो जैसे देख सकते हैं तीन सौ बीस है, किसी विलयन में पानी की मात्रा तीन सौ बीस है, अब विलायक की मात्रा कितना है सैंतालीस है, तो सैंतालीस ऊपर देंगे, अंश में सैंतालीस देंगे, हर में जो है तीन सौ बीस और प्लस सैंतालीस को जोड़ कर सौ से गुना कर देंगे, हमको प्रतिशत में आंसर निकल कर चलाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ नवासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ नवासी में देखिए एक द्रव के जिसमें उनचास ग्राम धारक नमक को तीन सौ बीस ग्राम पानी के घोल में घोला गया, द्रव के प्रतिशत द्वारा द्रव्यमान, द्रव्यमान के संदर्भ में संयोगता गणना। तो उसी प्रकार करना, उनचास ऊपर लेना है और तीन सौ बीस में उनचास से भाग उनचास में जोड़ देना है और उससे भाग देकर सौ से गुना कर देना। जैसे देख सकते हैं, आप बता रहे हैं आपको, जैसे देख सकते हैं उनचास ऊपर लिखे और कितना था आ, वो कितना था वो देखिए तीन सौ बीस ग्राम था, तीन सौ बीस ग्राम था, क्या था विलयन का द्रव्यमान था, विलयन का क्या था, विलयन का नमक साधारण 320 ग्राम था तो 320 ग्राम में क्या उनचास को जोड़ देंगे, उनचास को जब जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन सौ उनहत्तर आ जाएगा, और सौ से गुना कर देंगे तो आ जाएगा तेरह दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत आ जाएगा। उसके बाद देखिए एक नब्बे, एक सौ नब्बे नंबर क्वेश्चन, एक सौ नब्बे, एक बिलियन में 320 ग्राम जल में 31 ग्राम नमक के द्रव्यमान के प्रतिशत संबंध के अनुसार द्रव्यमान के संदर्भ में विलयन की सांद्रता ज्ञात। तो उसी प्रकार एक, एक, इकतीस तो ऊपर लेना, इकतीस बटा तीन सौ बीस और प्लस ऊपर इकतीस जो लिए उसको जोड़ देना है 320 में, तो हो जाएगा इकतीस बटा क्या हो जाएगा, इकतीस बटा हो जाएगा इकतीस और बटा कितना है 320 में इकतीस जोड़ेंगे तीन सौ इक्यावन और गुने सौ, तो आठ दशमलव तैंतीस, आठ दशमलव तिरासी प्रतिशत आ जाएगा, आठ दशमलव तिरासी प्रतिशत इसका आंसर हो जाएगा, आठ दशमलव तिरासी ऑप्शन ए इसका एक सौ नब्बे का हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे एक सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ इक्यानवे, एक बिलियन में पानी की 320 ग्राम मात्रा में समान नमक की मात्रा 32 ग्राम है, तो द्रव्यमान के प्रतिशत द्वारा द्रव संदर्भ में विलयन की सांद्रता की गणना कीजिए। तो करना क्या है, 32 ग्राम बटा 320, 320 में 32 को जोड़िए तो हो जाएगा कितना, तीन सौ इक्यावन, तीन सौ बावन, तो बत्तीस बटा तीन सौ बावन और गुने सौ, तो आपको आंसर निकल कर चले एक सौ इक्यावन का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ इक्यावन का, एक सौ इक्यानवे क्या हो जाएगा आंसर, ये देखिए एक सौ इक्यानवे का डी हो जाएगा, डी हो जाएगा नौ दशमलव जीरो नौ प्रतिशत। जैसे कैसे देखिए वो देखिए, बत्तीस हो गया, अब बत्तीस हो गया, उसके बाद तीन सौ बीस में बत्तीस को जोड़कर तीन सौ बावन हो गया, सौ से गुना करेंगे नौ दशमलव जीरो नौ प्रतिशत आ गया। उसके बाद देखिए एक सौ बिरानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ बिरानवे में डेढ़ सौ ग्राम पानी में पचास ग्राम चीनी की घोल कर विलयन में मांस प्रतिशत के जरिए मांस का सांद्रक क्या होगा। तो क्या करना है, डेढ़ सौ पचास जो है पचास बटा ये डेढ़ सौ में पचास को जोड़ देना है, तो पचास बटा पचास बटा दो सौ गुने सौ प्रतिशत, सौ से गुना कर आपको आंसर निकल कर एक सौ बिरानवे का आ जाएगा। कितना आ जाएगा, ऑप्शन सी पच्चीस प्रतिशत आ जाएगा। कैसे वो देखिए, डेढ़ सौ ग्राम पानी का है तो देख सकते हैं, जैसे देख सकते हैं क्या इसका हो जाएगा एक सौ बिरानवे का, एक सौ बिरानवे का क्या सी है, तो जैसे देख सकते हैं क्या है, द्रव्यमान पानी का डेढ़ सौ है, विलायक कितना है पचास, और टोटल इसको जोड़कर कितना हो जाएगा दो सौ हो जाएगा। उसके बाद देखिए दो सौ हो गया, उसके बाद देखिए दो सौ, उसके बाद देखिए पचास है और उसको दो सौ शून्य सौ करिएगा, कितना पच्चीस प्रतिशत आ जाएगा, सौ दूना दो सौ, सौ दूना दो, पचास पच्चीस, पच्चीस प्रतिशत इसका आंसर आ जाएगा। उसके बाद चलिए क्वेश्चन देखिए तिरानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ तिरानवे में कहा गया एक बिलियन में पानी की 320 ग्राम मात्रा में 36 ग्राम लवण, तो द्रव्यमान प्रतिशत अनुसार द्रव्यमान के संदर्भ में विलयन की सांद्रता ज्ञात करें। तो उसी प्रकार करना छत्तीस बटा तीन सौ बीस में छत्तीस जोड़िएगा, उससे भाग दीजिएगा, सौ से गुना कर दीजिएगा, आंसर आपको निकल कर चला। तो एक सौ तिरानवे का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ तिरानवे का सी हो जाएगा, दस दशमलव ग्यारह प्रतिशत। कैसे होगा वो देखिए, जैसे देखिए विलायक का द्रव्यमान तीन सौ बीस ग्राम, विलेय कितना दिया छत्तीस, तो टोटल इसको कर, ऐड कर देना है, उसमें कितना तीन सौ छप्पन हो जाएगा। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए विलायक का द्रव्यमान छत्तीस है, जब ऐड किए तो तीन सौ छप्पन आ गया, उसके बाद सौ से गुना किए तो दस दशमलव ग्यारह प्रतिशत आ गया इसका आंसर। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन चौरानवे, एक सौ चौरानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ चौरानवे का एक बिलियन में पानी की तीन सौ बीस ग्राम मात्रा में समान नमक की मात्रा इकतालीस ग्राम है, तो विलयन की द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा द्रव्यमान संदर्भ में इनकी सांद्रता की गणना करिए। तो इकतालीस बटा तीन सौ बीस में इकतालीस जोड़िए तो कितना तीन सौ इकसठ हो जाएगा, भाग दीजिए उसका सौ से गुना करिए, आंसर आ जाएगा कितना तीन सौ एक सौ चौरानवे का, एक सौ चौरानवे का डी हो जाएगा, एक सौ चौरानवे का डी हो जाएगा ग्यारह दशमलव छत्तीस प्रतिशत। तो कैसे होगा वो देखिए, विलायक की कितना तीन सौ बीस, अब विलायक कितना इकतालीस, तो कितना होगा वो देखिए, विलायक की मात्रा कितना है इकतालीस, तीन सौ बीस दिया गया है कितना, पानी की मात्रा तीन सौ बीस में इकतालीस जोड़ देंगे तो हो जाएगा कितना, हो जाएगा तीन सौ इकसठ और गुने सौ से ग्यारह दशमलव छत्तीस प्रतिशत आ जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन पंच अपरूपता पर क्वेश्चन देखिए, अपरूपता पर आधारित क्वेश्चन देखिए तो पंचानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ पंचानवे में कहा गया फुलरीन में डैश कार्बन परमाणु होते हैं, तो बताइए एक सौ पंचानवे का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ पंचानवे का बीस साठ, कितना होते हैं साठ, ऑप्शन बीस का आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ छियानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे में कहा दो या दो से अधिक रूपों में किसी तत्व का होना जिसमें भौतिक गुण भिन्न लेकिन रासायनिक गुण समान होते हैं क्या कहलाते हैं, बताइए एक सौ छियानवे का, एक सौ छियानवे का सी हो जाएगा अपरूपता, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ संतानवे का नंबर क्वेश्चन, एक सौ संतानवे निम्न में से कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है, बताइए एक सौ संतानवे का आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ संतानवे का, एक सौ संतानवे का बी हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड इसका आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन कार्बन का अपरूप नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन का अपरूप नहीं है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा एक सौ संतानवे का।
उसके बाद देखिए एक सौ अंठानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ अंठानवे में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का एक अपरूप है? अपरूप है ये बताइए, कार्बन का एक अपरूप कौन है? एक सौ अंठानवे का ऑप्शन डी हीरा एक कार्बन का अपरूप है, ऑप्शन डी। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ निन्यानवे देखिए अणु द्रव्यमान भार पर आधारित प्रश्न, परमाणु के पांच अणुओं का द्रव्यमान क्या होगा? बताइए। एक सौ निन्यानवे का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ निन्यानवे का बी हो जाएगा, नब्बे यूनिट। क्या हो जाएगा? नब्बे यूनिट। कैसे होगा वो देखिए, पानी एच टू ओ का आणविक द्रव्यमान कितना होता है? दो गुने हाइड्रोजन की द्रव्यमान संख्या प्लस ऑक्सीजन का द्रव्यमान संख्या, तो दो गुने एक प्लस सोलह, ऑक्सीजन का सोलह होता है, तो टोटल जो अठारह यूनिट हो गया। तो पानी के पांच अणुओं की आणविक द्रव्यमान पाँच गुने अठारह तो नब्बे यूनिट, तो पाँच गुने अठारह कितना? नब्बे यूनिट। उसके बाद क्या है क्वेश्चन, दो सौ नंबर क्वेश्चन देखिए, सोडियम कार्बोनेट का आणविक द्रव्यमान डैश होता है, बताइए दो सौ का आंसर क्या हो जाएगा? दो सौ का क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, डी हो जाएगा एक सौ छः इसका आंसर हो जाएगा, कितना हो जाएगा? एक सौ छः इसका सोडियम कार्बोनेट का आणविक द्रव्यमान कितना? एक सौ छः हो जाएगा। तो जैसे देखिए कैसे, जैसे देखिए तत्वों का परमाणु भार एन ए तेईस, ऑक्सीजन सोलह, कार्बन डाइऑक्साइड बारह, sodium carbonate N A two C O three का आणविक द्रव्यमान देखिए एन ए कितना तेईस, टू है, एन ए टू तो टू से गुना हो गया, प्लस कार्बन बारह प्लस ऑक्सीजन कितना सोलह और तीन है, तीन गुने सोलह कितना टोटल जब जोड़िएगा तो एक सौ छः आ जाएगा आंसर।